नेता प्रतिपक्ष व पूर्व मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने मंगलवार को धर्मशाला में पत्रकार वार्ता के दौरान कहा कि प्रदेश में कांग्रेस सरकार को बने तीन माह का कार्यकाल पूरा होने वाला है और इन तीन महीनों में जो ग्राफ कांग्रेस सरकार का गिरा है, ये इतिहास में पहली बार हुआ है। उन्होंने मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू पर हमला बोलते हुए कहा कि उनकी कांग्रेस सरकार प्रदेश में जन विरोधी निर्णय लेने के लिए जानी जाएगी। उन्होंने ये भी कहा कि भाजपा कार्यकाल में कभी एक घंटे के लिए कहीं ताला नहीं लगा और कांग्रेस सरकार बनते ही दो महीनों से ज्यादा सीमेंट की फैक्ट्री बंद रही। जयराम ठाकुर ने कहा कि कांग्रेस लोकप्रियता से सत्ता में नहीं आई, कांग्रेस ने झूठी गारंटियों के द्वारा सरकार बनाई है और सरकार बनने के बाद कांग्रेस अपनी गारंटियों से मुकर भी रही है। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू कुछ बोल रहे हैं और उनके मंत्री कुछ बोल रहे हैं। उन्होंने इस बात पर जोर देते हुए कहा कि प्रदेश में कांग्रेस की सरकार पाँच साल चलने वाली नहीं है। छह माह या एक साल बाद जब भी प्रदेश में भाजपा की सरकार बनेगी पर हम फिर भी जनहित में निर्णय लेंगे। जयराम ठाकुर ने कहा कि हमने कहा था अगर कांग्रेस सरकार जनहित में निर्णय लेगी तो इसका हम भी समर्थन करेंगे, तो हमारा समर्थन उनके साथ रहेगा। उन्होंने कहा कि प्रदेश में मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू बार बार ये कह रहे हैं हम व्यवस्था परिवर्तन के लिए आए हैं, परंतु आज प्रदेश में भी अव्यवस्था का माहौल बना हुआ है। इसी को लेकर नेता प्रतिपक्ष व पूर्व मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर और क्या कुछ कहते हैं वो आप सुनो।
हिमाचल प्रदेश में वर्तमान में कांग्रेस पार्टी की सरकार का लगभग तीन महीने का कार्यकाल पूरा होने जा रहा है। और मैं इस बात को कह कह सकता हूँ कि तीन महीने के कार्यकाल में जिस तेजी के साथ कांग्रेस पार्टी का ग्राफ, लोकप्रियता का गिरा है, शायद ही आज तक हिमाचल प्रदेश में किसी सरकार का लोकप्रियता का ग्राफ इतनी तेजी से गुजरा है। हम लोकतंत्र में विश्वास करते हैं और लोकतांत्रिक व्यवस्था के अनुरूप हमारा, हमारी मान्यता है। कांग्रेस को बहुमत मिला, हालांकि एक बहुमत भी इस प्रकार का मिला कि हिमाचल के इतिहास में पहली बार 0.9% का मात्र अंतर है। अन्यथा हिमाचल प्रदेश में सरकारें बनती रही, पाँच प्रतिशत, चार प्रतिशत, सात प्रतिशत और इससे भी ज़्यादा अंतर रहता रहा। लेकिन बहुमत उनके पक्ष में था।
और हमने उनको शुभकामनाएं दी और हमने इस बात को भी स्पष्ट किया कि हिमाचल के हित में आप, अगर आप निर्णय लेंगे तो हमारा सहयोग भी रहेगा, समर्थन भी रहेगा, लेकिन अगर जनविरोधी अगर निर्णय लेंगे तो निश्चित रूप से हम विधानसभा के अंदर और विधानसभा के बाहर हर मुद्दे पर उन बातों का विरोध करेंगे जो जनहित में नहीं होंगे। तो सरकार बनी और सरकार बनने के बाद एक शब्द का प्रचलन बहुत ज़्यादा किया, व्यवस्था परिवर्तन। और पूरा प्रदेश इस बात को आज तक समझ में नहीं पाया, समझ नहीं पाया कि ये व्यवस्था परिवर्तन का अभिप्राय क्या, अर्थ क्या है। छोटा सा प्रदेश हिमाचल, अट्ठासी विधानसभा क्षेत्र का सत्तर लाख की पॉपुलेशन, और आज तक कभी वहां पर डेप्टी चीफ मिनिस्टर नहीं बनाने की परंपरा रही है। लेकिन बहुमत होने के बावजूद भी, बहुमत होने के बावजूद भी हिमाचल प्रदेश में जो व्यवस्था परिवर्तन की बातें कही जा रही हैं, बार-बार कही जा रही हैं, हर बार कही जा रही हैं, उसमें मुख्यमंत्री के साथ उप मुख्यमंत्री, एक नई शुरुआत हिमाचल प्रदेश में हुई। बहुमत अगर कांग्रेस पार्टी का नहीं होता और बहुमत के लिए गठजोड़ करने की आवश्यकता होती, ऐसी परिस्थिति में समझ में आता। हिमाचल प्रदेश में भारतीय जनता और हिमाचल विकास कांग्रेस पार्टी की सरकार भी बनी, लेकिन उसके बावजूद भी उप मुख्यमंत्री का दायित्व उस वक्त भी नहीं दिया गया था किसी को। और मेरा ये मानना है कि मैं हालांकि क्षेत्रवाद की राजनीति पर कभी बात नहीं करता, पूरा हिमाचल एक है और एक होकर के हमें आगे बढ़ना है। हिमाचल प्रदेश को आगे बढ़ाने के लिए सब लोगों को काम करना है। लेकिन ये भी बात हमको ध्यान में आती है, जब भी सरकार बनती है, मंत्रिमंडल का गठन होता तो उसमें संतुलन होता है, जातीय संतुलन होता है, क्षेत्रीय संतुलन होता है। कांगड़ा प्रदेश का सबसे बड़ा जिला, जिसमें पंद्रह विधानसभा और पंद्रह विधानसभा क्षेत्र में से दस विधानसभा क्षेत्र जो है वो कांग्रेस पार्टी ने जीते हैं, दस विधायक कांग्रेस पार्टी के हैं। लेकिन जब मंत्रिमंडल के गठन की बात आई, पहले मंत्रिमंडल में तो स्थान किसी को मिला ही नहीं, मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री हुए। लेकिन जब मंत्रिमंडल के विस्तार को लेकर के बातचीत चली हुई थी, बहुत चर्चा थी, ये होंगे वो होंगे, लेकिन आखिरकार कांगड़ा जिसने सरकार बनाने में बहुत महत्वपूर्ण योगदान दिया, उस कांगड़ा को मात्र एक पद मंत्रिमंडल में दिया गया। और हमारी स्पष्ट मान्यता है, हमने हिमाचल प्रदेश में हमारी सरकार के दौरान हमने मंत्रिमंडल में शुरू के दौर में ही हिमाचल प्रदेश में कांगड़ा जिले को चार चार स्थान दिए थे। तो मेरा ये कहना है कि क्षेत्रीय संतुलन बिल्कुल भी नहीं बनाया गया और मैं समझता हूँ ये कांगड़ा का बड़े जिले का एक तरह से अपमान है। पूरे हिमाचल के दो बड़े जिले कांगड़ा और मंडी, जो सबसे बड़े जिले, क्षेत्रीय संतुलन की दृष्टि से मेरा ये मानना है कि इन दोनों बड़े जिलों को नज़रअंदाज किया गया, जो बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है, जो आज तक हिमाचल के इतिहास में कभी नहीं हुआ। मुख्यमंत्री मोदी जी को हमारा मार्गदर्शन आप मत करिए, संस्थान कैसे खोले जाते हैं। वीरभद्र सिंह ने एक महीने में 21 डिग्री कॉलेज खोले थे हिमाचल प्रदेश में जाते हुए, और जितने भी डिग्री कॉलेज खोले गए थे, जहां एडमिशन पाँच हुई थी, छः हुई थी, दस हुई थी, जो फंक्शनल कर, कर दिए गए थे, हमने सब के सब चलाए। मेरे विधानसभा क्षेत्र में भी कैबिनेट के दर्जे के साथ जो है उनके जो साथी सहयोगी, जो उनके मित्र हैं, पूरे मित्र मंडली, अब कुछ लोगों का तो कहना अब यहाँ तक हो गया कि सरकार ना तो विधायक चला रहे हैं ना मंत्री चला रहे हैं, सरकार तो यार चला रहे हैं, बोलते हैं, दोस्त चला रहे हैं उनके। राष्ट्रीय अधिवेशन में अपनी जहाँ पहली बार उनको मंच पर जाने का अवसर प्राप्त हुआ, वहाँ पर बोलने का अवसर प्राप्त हुआ, पूरे देश में खबर बनाने के लिए उन्होंने इस प्रकार से अपने नेताओं को खुश करने के लिए हिंदुओं का अपमान करना, हिंदुओं के खिलाफ इस प्रकार की टिप्पणी करना, ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। खुद ही उन्होंने कहा कि सैंतीस, नाइन्टी सेवन प्रतिशत, सतानवे प्रतिशत, सतानवे प्रतिशत जो है वो हिमाचल प्रदेश में हिंदू है। तब भी हमने उनको हरा करके, हमने हिंदू, हिंदुओं की पार्टी को हरा करके, भारतीय जनता पार्टी सबकी पार्टी है, लेकिन हाँ हिंदुत्व इस मुद्दे को लेकर के हम बड़े स्पष्ट हैं किस विषयों को लेकर के, लेकिन हिंदुत्व के मुद्दे पर चुनाव हुआ था क्या? आखिर वो कहना क्या चाहते हैं? ये टिप्पणी सरासर गलत है, ये पूरे देश के हिंदुओं का अपमान है, हिमाचल प्रदेश के हिंदुओं का अपमान तो है ही है।